Hello friends, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. आप सभी का आज की सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे यहाँ पे पुर्नबलन कौशल के ऊपर सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना, और हमारा जो विषय है गणित का है और हमारा प्रकरण है साधारण ब्याज। तो अगर पूरी वीडियो देखने के बाद आप लोगों को लगे कि हाँ आज की वीडियो से आप लोगों को हेल्प मिली है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और रेगुलर बेसिस पे अगर आप लोगों को पाठ योजना की वीडियो चाहिए या फिर सूक्ष्म शिक्षण यानी कि micro teaching से रिलेटेड किसी भी कौशल के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स है, आप कमेंट कर सकते हैं। और कमेंट करने के साथ ही साथ आप लोग यहाँ पे नीचे सब्सक्राइब का लिखा हुआ बटन आ रहा होगा लाल कलर का, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, और साथ ही साथ Bell icon को दबा लीजिए, जिससे मैं आप लोगों के जो रिक्वेस्टेड वीडियो होंगी वो अपलोड करूँगा तो उसकी notification आप तक पहुँच जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि आपकी वीडियो अपलोड हो गई है। अब चलते हैं आज की इस वीडियो के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे ऊपर लिखा गया पाठ योजना संख्या एक। आप यहाँ पे लिखिएगा सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना संख्या, जितना भी आपका होगा एक दो तीन चार जो भी नंबरिंग होगी आप कर लीजिएगा। उसके बाद आपको दिनांक लिखना है, वो डेट डेट लिखनी होगी यहाँ पे जिस डेट को आप ये सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना पढ़ाएंगे। चक्र लिखा गया देख लीजिए, चक्र का मतलब होता है कालांश। काफ़ी लोग यहाँ पे कालांश लिखते हैं, काफ़ी लोग यहाँ पे चक्र लिखते हैं। इसका मतलब होता है कि आप किस पीरियड में आप जाएंगे इस चैप्टर को पढ़ाने के लिए क्लास में। उसके बाद छात्राध्यापक नाम है, अगर आप लड़के हैं तो छात्राध्यापक नाम हो का नाम होगा, अगर लड़की है तो छात्राध्यापिका का नाम होगा। उसके बाद अनुक्रमांक है, काफ़ी कॉलेजेस में अनुक्रमांक नहीं लिखवाते तो आपके कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कैसा स्ट्रक्चर देते हैं। अगर अनुक्रमांक लिखने के लिए बोलेंगे तो अनुक्रमांक लिख लीजिएगा, नहीं बोलते हैं तो खाली छोड़ दीजिएगा। उसके बाद देखिए लिखा गया है शिक्षण ऑब्लिक पुनः शिक्षण। तो एक बार इसमें micro teaching में होता है शिक्षण, उसमें जो गलतियां होती हैं आपसे फिर से पुनः शिक्षण कराया जाता है आपसे। तो यहाँ पे पहली बार पढ़ा रहे हैं तो शिक्षण लिख लीजिए, और दूसरी बार उसी चीज़ को रिवाइज कर रहे हैं तो पुनः शिक्षण लिख लीजिए। अवधि जो होती है मानक अवधि यहाँ पे सूक्ष्म शिक्षण की वो पाँच से दस मिनट होती है, लेकिन यहाँ पे छः से दस मिनट लिखा गया। आपके कॉलेज में सात मिनट अगर बोलें तो सात मिनट लिख लीजिएगा, अगर वेरिएबल होगा टाइम तो पाँच से सात दस मिनट आप लिख सकते हैं। शिक्षण कौशल हमारा है पुर्नबलन कौशल, विषय है गणित का, प्रकरण है साधारण ब्याज। अब देखिए इसके बाद आता है हमारा पुर्नबलन कौशल के घटक। जो भी कौशल होते हैं जैसे व्याख्यान कौशल हो गया और आपका प्रस्तावना कौशल हो गया, उद्देश्य लेखन कौशल हो गया, पुर्नबलन कौशल हो गया, इसी तरीके से जितने भी कौशल है सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना के सभी के अलग अलग घटक होते हैं। जैसे कि यहाँ पे पुर्नबलन कौशल है, पुर्नबलन का मतलब होता है कि आप कोई चैप्टर पढ़ा रहे हैं बच्चों को, उसके बाद उस चैप्टर से आप प्रश्न पूछेंगे, अगर बच्चे उसका उत्तर दे पाते हैं तो उसको आप कई तरीके से उसकी उसको शाबाशी देते हैं, या फिर गलत बताता है उत्तर तो उस, उसको कई तरीके से उसको गलत बोलते हैं कि ये गलत है।
तो यहाँ पे उसी तरीके से यहाँ पे देख लीजिए सात घटक हैं टोटल। पहला है शाब्दिक सकारात्मक, यानी कि आप शब्द से उसको सकारात्मक, उसकी जैसे उसने कोई आंसर दिया आपके पूछे गए प्रश्न का, वो सही है तो आप बोल सकते हैं हाँ ठीक है, बहुत अच्छा, इस तरीके से। तो ये होगा एक शाब्दिक सकारात्मक। उसके बाद अशाब्दिक सकारात्मक होता है, जैसे अगर बच्चा आपके पूछे गए प्रश्न का आंसर देता है और आप सिर हिला के उसके जो जवाब है उसको सहमति देते हैं तो ये हो जाएगा अशाब्दिक सकारात्मक। उसके बाद तीसरा है शाब्दिक नकारात्मक। आप शब्द बोल के आप उसको नकारात्मक बोल रहे हैं, यानी कि शब्द से बोल रहे हैं, जैसे कि उसने आंसर दिया, आपने कहा बिल्कुल गलत है, तो ये हो जाएगा सकारात्मक शाब्दिक नकारात्मक। इसी तरीके से अशाब्दिक नकारात्मक है, अतिरिक्त शाब्दिक है, यानी कि सही, इसके अलावा सही या फिर ठीक है, इसके अलावा आप कोई अगर बोलते हैं यहाँ पे तो वो अतिरिक्त शब्द शाब्दिक होगा। उसका छठवां है छात्रों के उत्तर दोहराना। कोई बच्चा आपका उत्तर दे रहा है तो उसको आप दोहरा दीजिए, जिससे बच्चे आपकी क्लास में जो बैठे हैं उनको अच्छे तरीके से बच्चे का उत्तर पता चल जाए। और सातवां है छात्रों के उत्तर को श्यामपट्ट पर लिखना। सबसे लास्ट में ये कर सकते हैं आप, जैसे कोई बच्चा श्याम कोई आंसर दे रहा है, उसके आंसर अच्छा है उसका आंसर, तो उसका श्यामपट्ट पर लिख दीजिए, जिससे सारे क्लास के बच्चे आगे से पीछे तक जितने भी बच्चे हैं वो श्यामपट्ट पर लिखे गए चीज़ को देख के लिख उसको समझ सकें। ये हो गया आपका घटक। उसके बाद उद्देश्य है यहाँ पे आपका उद्देश्य है ज्ञानात्मक। ज्ञानात्मक उद्देश्य में देख लीजिए लिखा गया है छात्र मूलधन दर समय का प्रत्याभिज्ञान कर सकेंगे। दूसरा है बोधात्मक, इसमें देख लीजिए लिखा गया छात्र सरल ब्याज ज्ञात करने का बोध प्राप्त कर सकेंगे। तीसरा है अनुप्रयोगात्मक, छात्र अपने जीवन में साधारण ब्याज का महत्व तथा प्रयोग कर सकेंगे। अब यहाँ पे आता है पाठ्य वस्तु। आपको यहाँ पे इस चैप्टर को पढ़ाना है, तभी तो आप थोड़ी थोड़ी चीज़ें पढ़ाएंगे, तभी तो पुनर्बलन करेंगे, तभी प्रश्न पूछेंगे तो उसी के ऊपर पुनर्बलन देंगे बच्चों को। तो यहाँ पे पहला कॉलम है पाठ्य वस्तु का, दूसरा कॉलम है छात्राध्यापक क्रियाएं, लड़की हैं तो छात्राध्यापिका क्रियाएं हो जाएगा, तीसरा कॉलम है छात्र क्रियाएं, चौथा कॉलम है प्रयुक्त घटक। तो यहाँ पे देख लीजिए पहले मूलधन के बारे में बताया गया बच्चों को। मूलधन जो रुपया उधार लिया जाता है उसे मूलधन कहते हैं। तो यहाँ पे बच्चे से आप प्रश्न पूछेंगे मूलधन किसे कहते हैं, तो बच्चा बता देगा जो रुपया उधार लिया जाता है। तो यहाँ पे आप उसको बोलेंगे शाबाश, जो आपने पढ़ा है उसका आंसर सही सही दिया है, तो शाबाश बोलेंगे। तो ये क्या हो गया, शाब्दिक सकारात्मक हो गया। तो ये प्रयुक्त घटक इसके सामने लिख दीजिए एक। देख लीजिए यहाँ पे घटक प्रयुक्त घटक जो है शाब्दिक सकारात्मक के सामने एक लिखा गया है, तो यहाँ पे प्रयुक्त घटक के सामने एक लिख दीजिए। दूसरा यहाँ पे दर, सौ रुपये पर तय की गई राशि को दर कहते हैं। फिर इसमें प्रश्न पूछेंगे आप, दर किसे कहते हैं, तो बच्चा बताएगा सौ रुपये पर तय की गई राशि को दर कहते हैं। आप प्रसन्नता से अपना चेहरा हिलाएंगे तो ये हो जाएगा आपका प्रयुक्त घटक में दो, अशाब्दिक सकारात्मक। इसी तरीके से समय है तीसरा, जितने समय के लिए रुपया उधार लिया जाता है उसे समय कहते हैं। तो बच्चों से पूछेंगे समय किसे कहते हैं, तो बच्चे बता देंगे जितने समय के लिए रुपया उधार लिया जाता है उसे समय कहते हैं। तो यहाँ पे आप बोलेंगे हूँ या फिर हाँ, तो ये आ जाएगा आपका। देख लीजिए यहाँ प्रयुक्त घटक पाँचवा लिखा गया, प्रयुक्त घटक पाँच में क्या लिखा गया था, अतिरिक्त शाब्दिक, यानी कि आप हाँ ना के अलावा भी अगर कोई शब्द यूज करते हैं तो अतिरिक्त शाब्दिक हो जाएगा।
उसके लास्ट में यहाँ पे साधारण ब्याज का आप सूत्र बता दीजिए बच्चों को। साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ। तो फिर इससे प्रश्न पूछिए बच्चों से, साधारण ब्याज ब्याज कैसे ज्ञात करते हैं बच्चों? तो यहाँ पे बच्चे बता देंगे, ब्याज निकालने के लिए मूलधन में दर और समय का गुणा करके गुणनफल में सौ से भाग दे देते हैं। तो बच्चे सही बता रहे हैं, तो यहाँ पे आप ठीक बोलेंगे, यहाँ पे भी प्रयुक्त घटक आपका एक हो जाएगा। अब इसके बाद आता है आदर्श प्रश्न। बच्चों से आदर्श प्रश्न पूछिए। यहाँ पे देख लीजिए प्रश्न पूछा गया है, सौ रुपये का दस परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से छः वर्ष का ब्याज क्या होगा। यहाँ पे प्रश्न पूछेंगे बच्चों से, प्रश्न में क्या दिया हुआ है तो बच्चे बता देंगे प्रश्न में मूलधन, दर और समय दिया हुआ है। यहाँ पे तीन लिखे हैं, यानी कि शाब्दिक नकारात्मक हो गया यहाँ पे। दूसरा यहाँ पे है प्रश्न में क्या ज्ञात करना है, तो बच्चे बता देंगे प्रश्न में साधारण ब्याज ज्ञात करना है। इसके बाद आप साधारण ब्याज जो ज्ञात करना है उसको बच्चों को ज्ञात करके दिखाएंगे। साधारण ब्याज बराबर अभी बताया आपने, मूलधन गुणे दर गुणे समय होता है बटे सौ। मूलधन है छः सौ रुपये गुणे दर है दस रुपये दस परसेंट का और समय है छः वर्ष का, सौ से भाग दे देंगे तो सौ से भाग देंगे जब छः छः सौ में तो छः हो जाएगा। छः गुणे छः करेंगे तो छत्तीस आएगा, दस का गुणा कर देंगे तो तीन सौ साठ हो जाएगा। तो यहाँ पे साधारण ब्याज टोटल तीन सौ साठ रुपये आ गया। छात्र वाले कॉलम में लिखना है, छात्र ध्यानपूर्वक देखेंगे, वो अभ्यास पुस्तिका पर लिखेंगे उस चीज़ को जो आपने सॉल्व किया है अभी श्यामपट्ट पे। तो ये था दोस्तों आज का पुर्नबलन कौशल के ऊपर सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना। लेकिन अभी ये खत्म नहीं हुआ है, उसके बाद आपको निरीक्षण सूची एवं रेटिंग स्केल लिखना है। यहाँ पे आपके कॉलेज से अगर आपको फाइल मिलती है उसमें ये बना बनाया आता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर काफ़ी कॉलेज में बना बनाया नहीं मिलता है तो उसको इस तरीके से सूक्ष्म शिक्षण वाले जो आप किसी कौशल पे आप बनाते हैं कोई यहाँ पे micro Teaching, उसके बाद वाले पेज पे आपको इस तरीके से निरीक्षण सूची या फिर रेटिंग स्केल बनाना होता है। उसमें एक कॉलम में लिखना है कौशल के घटक, फिर उसके बाद बहुत अधिक क्षीण, अधिक क्षीण, क्षीण, औसत, अच्छा, बहुत अच्छा और उत्तम। आप जितना अच्छा करेंगे, जितने भी यहाँ पे कौशल के घटक हैं उसको इतने अच्छे तरीके से, जितने अच्छे तरीके से करेंगे आपको इसमें से उतना अच्छा स्केलिंग मिलेगा। अगर सात मिलता है आपको तो उत्तम होगा, अगर क्षीण मिलता है या फिर अधिक क्षीण मिलता है तो काफ़ी निराशाजनक होगा और उसको उसके बाद आपको फिर से पुनः शिक्षण करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देख लीजिए सभी जितने घटक थे उसको लिख देना है एक करके एक, एक एक करके। पहला है शाब्दिक सकारात्मक, दूसरा है अशाब्दिक सकारात्मक, तीसरा है शाब्दिक नकारात्मक, चौथा है अशाब्दिक नकारात्मक, पांचवा है अतिरिक्त शाब्दिक, छठवां है छात्रों के उत्तर दोहराना, सातवां है छात्रों के उत्तर को श्यामपट्ट पर लिखना। इसके बाद यहाँ पे जो भी आप जिस तरीके से बताएंगे, जो पर्यवेक्षक होगा उसके सामने उस तरीके से आपको मार्किंग कर देगा। उसके बाद लास्ट में यहाँ पे सबसे नीचे पर्यवेक्षक की टिप्पणी एवं सुझाव, जो पर्यवेक्षक आपका जो एग्जाम आप पढ़ा रहे होंगे उसके सामने पीछे बैठा रहेगा, वो यहाँ पे टिप्पणी लिखेगा अपना, या फिर आपके आपको कुछ सुझाव देना है तो वो सुझाव देगा। और साथ ही में दूसरे साइड लिखना है साथ ही पर्यवेक्षक के हस्ताक्षर, एक पर्यवेक्षक के साथ दूसरा जो पर्यवेक्षक होता है उसका हस्ताक्षर दूसरे साइड हो जाएगा।
तो ये था दोस्तों आज की वीडियो। अगर वीडियो थोड़ी सी भी आप लोगों को अच्छी लगी हो, आप लोगों का हेल्प, आप लोगों को हेल्प मिला हो वीडियो देख के आप लोगों को सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना बनाने में, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जिससे मैं मुझे मोटिवेशन मिलता है, मैं और अच्छे से और जल्दी से जल्दी आप लोगों तक सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना की वीडियो या फिर पाठ योजना की वीडियो पहुंचाने की पूरी कोशिश करता हूं। और अगर अभी तक आप Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल पर नए हैं, नीचे सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसे ही सब्सक्राइब करेंगे एक Bell icon आएगा, यानी कि घंटी का निशान आएगा, उसको दबा के ऑल notification ऑन कर लीजिएगा, जिससे मैं आप लोगों के लिए कोई वीडियो यहाँ पे अपलोड करता हूँ तो उसकी notification आप तक पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।